नमस्कार दोस्तों, सफलता का सबसे बड़ा राज्ज है संघर्ष और समर्पन. ये कहानी है एकता और समीर की, जो अपने सामान्य जीवन से बहुत दूर एक खास सपने की तलाश में थे. ये कहानी आपको यह सिखाएगी कि जब आप मेहनत, समर्पन और आत्मविश्वास से सपनों की पूर्ती करते हैं, तो आप अपने आपको नए आसमानों की उंचाईयों में पा सकते हैं. इसलिए जागरुक रहें और अपने सपनों की पूर्ती के लिए हमेशा प्रेरित रहें. एकता और समीर दोनों एक मिडल क्लास परिवार से थे. एकता का सपना था पाइलट बनने का और समीर का सपना था अपने फोटोग्राफी स्टूडियो का मालिक बनने का. एक दिन समीर के कैमरे में कुछ खास पलों की फोटो लेते हुए उसे लगा कि अब उसका उड़ने का समय आ गया है. लेकिन जैसे हर कहानी में होता है, रास्ते में मुश्किल ने आती हैं. समीर को अपने स्टूडियो के लिए वित्तिय समर्थन चाहिए था और एकता को अपनी पाइलट प्रशिक्षन के लिए. दोनों ने मिलकर निर्णय किया कि वे अपने सपनों की दिशा में कदम बढ़ाएंगे, लेकिन उन्हें पता था कि सफर मुश्किल होगा. समीर ने अपने दोस्तों और परिवार से मदद मांगी, जबकि एकता ने पाइलट टाइम नौकरी शुरू की ताकि वह अपने पाइलट प्रशिक्षन के लिए पैसा एकठा कर सके. समीर का स्टूडियो शुरू हुआ, लेकिन लोग उसे पहले ही कमजोर समझते थे, क्योंकि वह एक छोटे शहर से था. लेकिन समीर ने अपने जजबे और समर्पन से सभी को चौका दिया. उसकी फोटोग्राफी लोगों के दिलों को चूग गई, और उसका नाम तेजी से बढ़ने लगा. एकठा भी अपने पाइलट प्रशिक्षन में महनत कर रही थी. उसने रात भर पढ़ाई की, दिन भर काम किया और पार्ट टाइम नौकरी शुरू की. समीर ने छोटे शहर को दिखा दिया, कि सपनों को पूरा करने के लिए शांदारता का कोई स्थान नहीं होता. एकठा भी अपनी महनत और समर्पण में लगी रही. उसने अपनी पाइलट प्रशिक्षन में सभलता प्राप्त की और उडान भरने का सपना पूरा किया. एक बड़ी चुनोती है और एकठा एक सफल पाइलट बन गई है. यही वो पल है जब समीर और एकठा ने अपने सपनों की पहली कदम रखी और अपने जीवन को सपनों से भरा बना लिया. इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सफलता का सबसे बड़ा कदम खुद को और अपने सपनों को मानना है. समीर और एकठा ने अपने मन की बातों को सुना और अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव करने का निर्णय किया. इसमें संघर्ष था लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और अपनी मेहनत, संघर्ष और सही दिशा में काम करने के परिणाम स्वरूप अपने सपनों को पूरा किया. उनकी इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि सपने हमारे विचारों को मूल देते हैं और हमें आगे बढ़ने का साहस देते हैं. अगर हम मेहनती हैं, सही दिशा में काम करते हैं और हार नहीं मानते, तो हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं. इसलिए जब भी आप महसूस करें कि आपका उड़ने का समय आ गया है, तो इसका आनंद लें और आसमान को छूने का मौका हासिल करें, क्योंकि आपके सपने हकीकत में बदल सकते हैं, और यह वही समय है जब आपकी कहानी शुरू होती है. समीर और एकता ने अपने सपनों की उचाईयों को छूने के लिए जोरदार प्रयास जारी रखा. समीर ने अपने फोटोग्राफी स्टूडियो को और बढ़ाया, अपने क्षेत्र में एक पहचान बनाई और नए नए रुजानों में कदम रखा. उन्होंने संघर्षों का सामना किया, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी. एकता ने भी अपनी पाइलट ट्रेनिंग में कई मुश्किलों का सामना किया, लेकिन उसने कभी हार नहीं मानी. उसने अपनी महनत और समर्पन से उड़ान भरते हुए सपने की उचाईयों को छूने का मौका प्राप्त किया. जब हम अपने सपनों के पीछे लगते हैं तो हर मुश्किल हमें एक कदम और क्रीब ले जाती है ये आपका उड़ने का समय हो सकता है आप बस तैयार रहे समीर और एक्ता की महनत और संगर्ष ने नए सपनों की उँचाईयों को छूने का मौका दिया समीर का फोटोग्राफी स्टूडियो बहुत पॉपलर हो गया था और एक्ता ने अपने पाइलट करियर में एक उँचा स्तर हासिल किया था इन दोनों की कड़ी महनत ने ना ही सिर्फ उन्हें बलकि उनके परिवार को भी गर्वित बना दिया समीर का सफलता से भरा फोटोग्राफी स्टूडियो और एक्ता की उँची उडान ने उनके जीवन को पूरी तरह से बदल दिया यह कहानी हमें यह सिखाती है कि सपनों की पूर्ती के लिए आपकी महनत और आत्म समर्पन से बड़ा कुछ नहीं है जब आप अपने मन को और अपने लक्षियों को उस पश्टता से देखते हैं तो कोई भी मुश्किल आपकी राह में नहीं आ सकती साथ ही हमें यह भी याद रखना चाहिए कि सफलता का सफर हमेशा सीधा नहीं होता रास्ते में मुश्किलें आएंगी लेकिन आपकी निरंतर महनत और आत्म विश्वास से आप हर कदम पर आगे बढ़ सकते हैं इसलिए जब भी आप महसूस करें कि आपका उड़ने का समय आ गया है तो सीधे आस्मान की ओर बढ़ें और अपने सपनों की पूर्ती के लिए बिलकुल तयार रहें क्योंकि जब समय आता है आस्मान को छूने का तो हर कठिनाई और संगर्ष हमें एक नई उचाई तक पहुँचाने में मदद करता है समीर और एक्ता ने अपने सपनों की पूर्ती के लिए महनत और संगर्ष से भरा सफर तय किया उनकी कहानी हमें यह दिखाती है कि सफलता के लिए आत्म समर्पर्ण और विश्वास रखना कितना महत्वपूर्ण है समीर ने अपनी फोटोग्राफी में अद्वितियता लाने के लिए अपनी योजना को सही तरीके से प्रदर्शित किया जबकि एक्ता ने अपनी उडान भरने की कला को सीखा और उसे अपनाया इनकी कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें कभी भी अपने सपनों को छोड़ने की जरूरत नहीं होती संघर्ष और महनत के बावजूद आत्म विश्वास और सही दिशा में बनाये रखना हमें सफलता की उँचाईों तक पहुँचा सकता है समीर और एक्ता की तरह ही हमें भी अपने लक्षियों की प्राप्ती के लिए आगे बढ़ना चाहिए चाहे रास्ता कितना भी कठिन हो हमारी महनत, संघर्ष और सकारात्मक दृष्टिकोन हमें सीधे आकाश की उँचाईों की ओर ले जा सकते हैं इसलिए जब भी आप महसूस करें कि आपको आस्मान की उँचाईों को छूना है तो हिम्मत और आत्म विश्वास के साथ आगे बढ़ें क्योंकि आस्मान को छूने का मौका हमेशा हमारी महनत और संघर्ष के बाद ही आता है और ये हमें अपने सपनों की पूर्ती का सबसे सुन्दर एहसास कराता है समीर और एक्ता ने अपनी कड़ी महनत, आत्म समर्पन और सही दिशा में काम करने से अपने सपनों को हकीकत में बदला उनकी कहानी हमें यह सिखाती है कि जब हम सही मार्ग पर चलते हैं और हार नहीं मानते तो हम किसी भी लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं समीर ने अपने फोटोग्राफी में अपनी अनूठी पहचान बनाई जो लोगों को प्रेरित करने और चिंगारी बोने का कारण बनी एकता ने भी अपनी मेहनत और आत्म विश्वास से सिर्फ अपने सपनों को पूरा नहीं किया बलकि दूसरों को भी प्रेरित किया इन दोनों की सफलता कहती है कि हर कोई अपने लक्षियों को प्राप्त कर सकता है बस उसमें महनत, आत्म समर्पन और सही दिशा होनी चाहिए सपने हमें आगे बढ़ने की दिशा में मार्ग दर्शन करते हैं लेकिन हमें खुद को संघरशात्मक रूप से समर्थन करना होता है इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सफलता में कोई सीधा रास्ता नहीं होता लेकिन आत्म नियंतरन, विश्वास और महनत से हर मुश्किल को पार किया जा सकता है तो अगर आपको सफलता हासिल करनी है तो बस खुद को आजमाएं और आसमान को छूने का मौका पाएं चाहे रास्ते कितने भी कठिन हो जब आप महनत, इमानदारी और समर्पन से अपने सपनों की ओर बढ़ते हैं तो आपको उचाईयों तक पहुँचने में कोई रुकावट नहीं आ सकती इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जब समर्थन, महनत और संगर्श मिलता है तो हर सपना हकीकत में बदल सकता है और उड़ने का समय कभी भी आ सकता है बस हमें तयार रहना होता है तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए आप अपना खयाल रखें